आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे BA BSc BCom के थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं, यानी कि तृतीय सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको आने वाले दिनों में परीक्षा देनी है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि थर्ड सेमेस्टर में आपको एक जो पेपर होता है उसको करिकुलर सब्जेक्ट बोलते हैं, उसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी होती है, ठीक है। और जो थर्ड सेमेस्टर में आप को करिकुलर सब्जेक्ट की परीक्षा देंगे उसका नाम है इंग्लिश में human value and environment studies, ठीक है। और उसी को हिंदी में बोलते हैं मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन, ठीक है। ये आपका अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है, ये सभी यूनिवर्सिटियों में सभी छात्रों को देना ही देना होता है थर्ड सेमेस्टर में, और हर सेमेस्टर में एक अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है, और फिर थर्ड सेमेस्टर में भी एक अनिवार्य प्रश्न पत्र है जिसका नाम है मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन। इसी पे जुड़े आपको हम आज की इस वीडियो में एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चन आएंगे आपकी परीक्षा में, वही मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो पूरा जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भैया पहला प्रश्न कह रहा है कि किन, किसके अनुसार, ठीक है, किसके अनुसार मानव को स्वच्छ पर्यावरण में जीवन व्यतीत करना चाहिए? कौन कहता है भाई? न्यायपालिका कहती है, फिर सरकार कहता है, फिर आ और बा दोनों कहते हैं, फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। लेकिन जहां तक रिसर्च हुआ है वहां तक अगर मैंने इस क्वेश्चन के रिसर्च किया तो वहां पर न्यायपालिका सही उत्तर आया है, लेकिन मेरे अनुसार ये सही उत्तर हो जाएगा आ और बा, क्योंकि भाई स्वच्छ पर्यावरण में जीवन व्यतीत करना है, दुनिया कहती है, सभी लोग कहेंगे, सरकार भी कहेगी, न्यायपालिका कहेगी, तो मेरे अनुसार तो भैया सा सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वन संरक्षण अधिनियम के बारे में बताइए क्या है भाई। तो वन भूमि पर गैर कानूनी कब्जों को रोकता है जो भाई अधिनियम बनाया गया है वन संरक्षण का, ठीक है। बा नंबर कह रहा है कि स्थानीय लोगों को भूमि पर अधिकार देकर वन संरक्षण को बढ़ावा देना, यानी मान लीजिए कहीं पर कोई एरिया है, कोई गांव है, कोई कस्बा है, कोई शहर जहां पर ज़मीन पड़ी हुई है, तो वहां पर वहां के लोगों को देकर कि भैया यहां पर अपना जो है वो पेड़ पौधे लगाइए और अपना जो फल होंगे उसे आप लोग खाइए और पेड़ पौधे की रक्षा करिए, मान लीजिए, ठीक है। तो ये वाला मामला है। दूसरा है संरक्षण के लिए स्थानीय लोगों के विस्थापन को अंतिम विकल्प मानता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें आपको सही उत्तर बताना है और सही उत्तर इन ऑप्शनों में से हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा दा नंबर, ठीक है। उपरोक्त में से कोई नहीं इनमें है, ठीक है। वन संरक्षण अधिनियम इनमें से कोई नहीं है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि कहाँ पर्यावरण संरक्षण की दिशा में न्यायपालिका द्वारा महत्वपूर्ण पहल की गई है, ठीक है, किस देश में की गई है? पर्यावरण संरक्षण जो संरक्षण है इसकी दिशा में न्यायपालिका द्वारा जो महत्वपूर्ण पहल है, पहल की गई है किस देश में, याद रखेंगे वो की गई है भारत में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला है कि आई यू सी एन पर्यावरण तथा विकास से जुड़ी चुनौ-, ठीक है, चुनौतियों के व्यवहारिक प्रस्तुत करता है क्या? समाधान, परेशानी, उपयुक्त में से सभी। ठीक है, आपके जानकारी के लिए बता दें जो ये आई यू सी एन है एक प्रकार की एक संस्था है, ठीक है, जो कि पर्यावरण और वन्य जीवों को मैनेजमेंट वाला काम एक तरीके से करता है। ठीक है, एक संस्था है जो कि जो वन्य जीव हैं जो विलुप्त हो रहे हैं, जो लोगों को आ, मतलब कि गलत व्यवहार कर रहे हैं, ठीक है, जो विलुप्त हो रहे हैं उनके प्रति ये कार्य करता है, ठीक है, उनका समाधान करता है और परेशानी दूर करता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर, ठीक है, वो क्या करता है, मतलब समाधान करता है कि भैया समस्या मत खड़ी करिए और जो है वो भाई जीवों को रहना भी पर्यावरण में ज़रूरी है, ठीक है। तो इसलिए ये जो विकास से जुड़ी चुनौतियों के व्यवहारिक प्रस्तुत करता है वो करता है, ठीक है, समाधान प्रस्तुत करता है एक प्रकार की J sorry I U C N, ठीक है, एक संस्था है जो कि वन्य जीव और पर्यावरण को एक तरीके से मैनेजमेंट का काम करता है, ठीक है, देख रेख का कार्य करता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है कि जंगल में रहने वाले लोगों का विस्थापन केवल वन्य जीव भक्षण के उद्देश्य के लिए है, किस चीज़ के लिए है? इन ऑप्शनों में से तो सही उत्तर हो जाएगा इसमें का ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, वन्य जीव संरक्षण, यानी कि जंगल में रहने वाले लोगों का विस्थापन केवल वन्य जीव संरक्षण के उद्देश्य के लिए ही किया जा सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया किसके कारण ही जनहित मुकदमों का विकास हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए, इनमें सही उत्तर आपको बताना है, ठीक है। सही उत्तर इसमें से हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है भाई, क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि जो जनहित में मुकदमों का विकास हुआ वो सामाजिक हित के कारण, हित के लिए हुआ, पर्यावरण संरक्षण के कारण हुआ, न्यायपालिका की वचनबद्धता के कारण हुआ है, इसलिए सही उत्तर दा हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि भारतीय न्यायपालिका ने कब पर्यावरण हितैषी दृष्टिकोण अपनाया, यानी कि पर्यावरण को एक तरीके से हितैषी मतलब कि मतलब कि उसको एक तरीके से मान लीजिए कि ए, भी एक हमारे पर्यावरण का पार्ट है, इसको यानी कि हमारे समाज का पार्ट है, इसको भी ठीक है अच्छे नज़रिए से देखा जाए, ठीक है, और कानून के नियम के अनुसार आ गया, ठीक है। तो भारतीय न्यायपालिका ने पर्यावरण हितैषी को जो अपनाया है, ठीक है, पूरी तरह, ठीक है, दृष्टिकोण अपनाया है नज़रिए से अपने, ठीक है, वो अपनाया है उन्नीस सौ अस्सी में। सही उत्तर सा हो जाएगा, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, फंसने की पूरी उम्मीद है, ठीक है। चलिए उन्नीस सौ अस्सी सा नंबर। अगला प्रश्न कह रहा है कि हमारे जीवन को मिलाकर, हमारे जीवन को मिलाकर पृथ्वी पर स्थित समस्त जीवन का आधार है, या फिर जल या भोजन। तो आपके जानकारी के लिए बता दें, ठीक है, यहाँ पर क्या भरा जाएगा, हमारे जीवन को मिलाकर पृथ्वी पर स्थित समस्त जीवन का आधार है, ठीक है, ये होगा।
अगला है कि पर्यावरण, राष्ट्रीय पर्यावरण नीति का नियम है, कौन सा नियम है? संकटग्रस्त पर्यावरणीय संसाधनों की रक्षा करना, या फिर संसाधनों का नियोजित उपयोग करना, या फिर नीतियों के निर्माण में पर्यावरणीय संदर्भ का ध्यान रखना, या फिर उपर्युक्त में से सभी। तो इन सभी ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा दा, क्योंकि राष्ट्रीय पर्यावरण नीति का जो नियम है ये सभी हैं, इसलिए सही उत्तर उपयुक्त में से सभी होगा। अगला क्वेश्चन है कि यूनाइटेड स्टेट्स एवं कनाडा में अभी भी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का आधिकारिक नाम क्या है? इस क्वेश्चन का मतलब है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू है, ठीक है, इस डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म क्या है, पूरा नाम क्या है? तो आपको कई सारे ऑप्शन दिए कि इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा आ नंबर। इसका सही उत्तर हो जाएगा आ नंबर, यानी कि पहले डब्ल्यू से वर्ल्ड, दूसरे डब्ल्यू से वाइड और एफ जो है उससे फंड, ठीक है। और जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि वर्ल्ड वाइड फंड जो एक प्रकार की एक संगठन है, ठीक है, क्या है, एक प्रकार का एक संगठन है जो पर्यावरण और आप लोग कह सकते हैं कि छह प्रकार के जो क्षेत्र हैं उनमें एक कार्य करता है, ठीक है, एक संगठन है, ठीक है, जो पर्यावरण के प्रति कार्य करता है फंडिंग के मामले में, रुपये पैसे वाले मामले में, ठीक है, क्योंकि इसका नाम ही है वर्ल्ड वाइड फंड, ठीक है, यानी कि पूरे विश्व भर में एक तरीके से देख सकते हैं आप लोग, उसमें फंडिंग का काम करना है, जैसे कि जलवायु हो गया, महासागर हो गया, जल हो गया, वन्य जीव हो गए, इन सभी क्षेत्रों में ये कार्य करता है फंडिंग के मामले में, ठीक है, रुपये पैसे संगठन है एक, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया किसके संपूर्ण विश्व में करीब पाँच मिलियन से अधिक समर्थक हैं? ठीक, पूरे विश्व भर में पाँच मिलियन, पाँच मिलियन का मतलब आप लोग समझ रहे हैं पचास लाख, एक मिलियन का मतलब होता है दस लाख, कितना होता है, कई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक है, दस लाख, ठीक है। और वहीं पाँच मिलियन का मतलब हो गया पचास लाख, ठीक है। तो पचास लाख लोग से अधिक किसके समर्थक हैं इन ऑप्शनों में से जो दिए गए? तो ग्यारह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि वर्ल्ड वाइड फंड, ठीक है, जो कि संगठन है जो कि पूरे विश्व भर में कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का अधिकांश कार्य, अ, मैंने अभी आपको बताया ना कि छह क्षेत्रों में कार्य करता है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा द नंबर, ठीक है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू का जो अधिकांश कार्य है वो छह बायोम के संरक्षण पर केंद्रित है, जिसमें से जलवायु आ जाएगा, महासागर आ जाएगा और वन्य जीव आ जाएगा, ठीक है, और, और मुझे इस समय ध्यान नहीं है, पर्यावरण अभी आ जाएगा, ठीक है, और मुझे ध्यान नहीं है एक दो, बाकी तीन तो ये कन्फर्म है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ किन मुद्दों पर मतलब ध्यान देता है, किस चीज़ पर?
तो भैया जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि जो वर्ल्ड वाइड फंडिंग जो है, ये भैया जो है ना वो किस मतलब कि किस मुद्दे पर ध्यान देता है, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो भैया प्रदूषण पर भी ध्यान देता है और जो प्र-, प्रजातियां हैं वो जो विलुप्त हो रही हैं उन पर भी ध्यान देता है और जलवायु परिवर्तन पर भी ध्यान देता है, इसलिए सही उत्तर ठीक है द हो जाएगा। ठीक है, देखिए तीन यहाँ पर इसके कार्य आ ही गए, एक दो तीन और एक महासागर है और एक, ठीक है चार हो गए, चार के बारे में आपको जानकारी हो गई यहीं पर। ठीक, और नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो ये संग, मतलब संगठन है एक प्रकार का, इसका जो गठन है यानी कब से शुरुआत किया गया था। ठीक है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे आप सभी के लिए। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर बा, ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ को इसकी जो है वो गठन यानी कि इस्टेब्लिश यानी कि स्थापना की गई थी। ठीक, अगला क्वेश्चन कह रहा भैया, क्या कह रहा है, चलिए देखते हैं, अ, ध्यान से सुनेंगे कि दबाव समूह और पर्यावरणीय कार्यकर्ता, यहाँ पर क्या भरा जाएगा, अधिकारियों को पर्यावरणीय आवश्यकताओं के अनुपालन की जांच करने के लिए मजबूर करते हैं, कंपनी, जनता या फिर अधिकारी या फिर उपयुक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। ठीक है, दबाव समूह और पर्यावरणीय, ठीक है, पर्यावरणीय कार्यकर्ता कंपनी को पर्यावरणीय आवश्यकताओं के अनुपालन की जांच करने के लिए मजबूर करते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि कौन आमतौर पर अंतर्राष्ट्रीय सहमत से अधिक कड़े पर्यावरणीय नियमों और मानकों को अपनाती है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। ठीक है, सरकारें, गवर्नमेंट जो होती है। ठीक है, अगला है कि कौन कंपनियों को नियमों का पालन करने की मजबूर करते हैं, यानी कि कौन कंपनियों को नियमों का पालन करने को मजबूर करते तथा दंड के भय से डराते हैं, वो जनता है या फिर सरकारें हैं या फिर पर्यावरणीय ऑडिट है या फिर कौन है। ठीक है, तो सत्तर नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, पर्यावरणीय ऑडिट है जो कि मजबूर करते हैं और दंड का भय भी बनाए रखते हैं, डराते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि भैया एक व्यापक पर्यावरण लेखा परीक्षा किन क्षेत्रों को उजागर कर सकती है, यानी कि एक जो पर्यावरण लेखा है वो परीक्षा किन क्षेत्र यानी किस एरिया में उजागर कर सकती है, समस्या के क्षेत्र में, विकास के क्षेत्र में, दुर, ठीक है, दुरुपयोग के क्षेत्र में या फिर उपरोक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ये जो है ना समस्या के क्षेत्र में उजागर, मतलब कि समस्या ना हो इस चीज़ में ये उजागर करने का काम करती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कंपनी किन बातों का अनुपालन करने को बाध्य है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। पर्यावरणीय का-, कानून को भी मानना पड़ेगा भैया, पर्यावरणीय नियम को भी मानना पड़ेगा, पर्यावरणीय विनिमय को भी मान-, मानना पड़ेगा, यानी कि इन सभी का अनुपालन करना पड़ेगा, ठीक है, कंपनी को, ठीक है। कोई भी कंपनी हो जो कि बड़े-बड़े, ठीक है, फैक्ट्री होती हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं, उन सभी को कुछ सिस्टम होते हैं, कुछ नियम कानून होते हैं, उनको मानना पड़ेगा, इसलिए सही उत्तर दा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा कि भैया जागरूकता बढ़ाना और पर्यावरण नीतियों के प्रति कंपनी को आंतरिक प्रतिबद्धता को कौन करवा सकता है, ठीक है। तो 20 नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, क्योंकि पर्यावरणीय ऑडिट ही ये सब करवा सकता है, ठीक है। अब अगला प्रश्न ये कह रहा है कि भैया जो ये पर्यावरणीय ऑडिट है ना, ये कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन यही है कि पर्यावरणीय ऑडिट कितने प्रकार के होते हैं, तो ध्यान रखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो पर्यावरणीय ऑडिट होते हैं इनकी जो संख्या है वो है 3, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि सुधार के प्रयासों को किसके द्वारा सकारात्मक कदम के रूप में देखा जाना चाहिए, यानी कि सुधार, हर कोई चीज़ हो उसमें सुधार करने का प्रयास, ठीक है, सकारात्मक कदम जो उठाते हैं वो किस रूप में देखा जाता है, ठीक है, तो वो भाई देखा जाता है जनता के रूप में, ठीक है, याद रखेंगे पब्लिक, ठीक है, जो होती है उसके रूप में देखा जाता है। अगला है कि ऑडिट डॉट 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 अधिक टिकाऊ बनाने ए, में मदद करता है, कौन मदद करता है, तो यहाँ पर जो भरा जाएगा वो भरा जाएगा व्यवसाय, ठीक है, ऑडिट व्यवसायों को अधिक टिकाऊ बनाने में मदद करता है ऑडिट, ठीक है, यानी कि व्यवसाय जो बिजनेस होते हैं, बिजनेस व्यापार। अगला क्वेश्चन है कि कौन अन्य उपभोक्ताओं के साथ नए विपणन के अवसर भी पैदा करता है, तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा बा नंबर, वो पैदा करता ऑडिट। अगला है ऑडिट के बारे में अभी आपको हम डिटेल में आगे बताएंगे, या फिर आप लोग गूगल कर लीजिएगा तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा, अभी बता देंगे, ठीक है। फिलहाल हम ऑडिट बहुत ही पहले ऑडिट के बारे में पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, क्योंकि बार बार ऑडिट आ रहा है तो आप लोग सोचेंगे कि ऑडिट है क्या, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंपनी के पर्यावरणीय प्रदर्शन और पर्यावरणीय जिम्मेदारी प्रथाओं का मूल्यांकन कौन करता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ये पर्यावरणीय अनुपालन ऑडिट इन सभी चीज़ों का मूल्यांकन करता है, ठीक है। अगला है कि कौन यह सत्यापित करता है कि कंपनी सभी नियमों, उद्देश्यों तथा नीतियों का पालन कर रही है या फिर नहीं, ये कौन निर्धारित करता है, ठीक है। तो ये जो करता है उस वो है, ध्यान रखेंगे, वो पर्यावरणीय प्रबंधन ऑडिट ये सभी नियमों और उद्देश्यों तथा नीतियों का पालन कराती है, ठीक है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है उसका देख रेख और सत्यापित यही करती है पर्यावरणीय प्रबंधन ऑडिट, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि भैया उपभोक्ताओं को कंपनी के प्रति वफादार रहने के लिए क्या प्रोत्साहित कर, प्रोत्साहित कर सकता है? तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देंगे, इनमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। ये सभी प्रोत्साहित करते हैं, पहला भी, दूसरा भी, तीसरा भी, इसलिए सही उत्तर द हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समस्या पैदा होने से पहले किस प्रबंधन की जांच की जानी चाहिए। मान लीजिए कोई समस्या पैदा हो गई तो सबसे पहले आप किस चीज़ की प्रबंधन, किस चीज़ की जांच करनी चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पर जांच करनी चाहिए पर्यावरण की, ठीक है, वातावरण की, पर्यावरण की, ठीक है, कि पर्यावरण वहाँ का कैसा है। अगला प्रश्न है कि बढ़ी हुई दक्षता तथा लागत बचत को चलाने के लिए किसके प्रबंध की आवश्यकता है? ऊर्जा की है, या फिर संसाधन की है, या फिर पर्यावरण की है, या फिर उपरोक्त में से सभी की। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बढ़ी हुई दक्षता तथा लागत बचत को चलाने के लिए प्रबंध की आवश्यकता है पर्यावरण की, पर्यावरण की जो प्रबंध की इसकी आवश्यकता बहुत ही ज़रूरी पहली है, ठीक है। तो किनके साथ दीर्घकालिक अच्छे संबंध चला, चलाने के लिए कंपनी की पारदर्शिता की जानी चाहिए? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ग्राहकों के प्रति भी, सरकार के भी और हितधारकों और निवेशकों के भी, तभी भाई लंबे समय तक चल पाएगा, ठीक है। अगला कह रहा है कि डॉट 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 परिणामों को प्रकाशित करके सकारात्मक प्रचार को प्रोत्साहित किया जा सकता है, लेख परीक्षा द्वारा, मूल्यांकन परीक्षा द्वारा, नियंत्रण परीक्षा द्वारा। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा लेख परीक्षा द्वारा परिणामों को प्रकाशित करके सकारात्मक प्रचार को प्रोत्साहित किया जा सकता है, ठीक है। अगला कि ऑडिट कंपनी यह बताती है कि नियमों के पालन के लिए ए, क्या चीज़ आवश्यकता है, ठीक है। तो जो चीज़ आवश्यकता है याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पर, परिवर्तन, ठीक है, पालन के लिए परिवर्तन की आवश्यकता होती है, ठीक है। बत्तीस नंबर जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा आ नंबर, ठीक है, परिवर्तन की आवश्यकता है। अगला कि व्यापक अर्थों में पर्यावरण लेखा परीक्षा का उद्देश्य क्या है भैया? तो उसका उद्देश्य है पर्यावरण रक्षा में मदद करना। अगला है कि कंपनी के परिप्रेक्ष्य में ऑडिट का उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो वहाँ पर कंपनी है उसमें जो ऑडिट होता है तो उसका जो उद्देश्य होता है वो होता है और बा दोनों, ठीक है, पहला और दूसरा, इसलिए सही उत्तर सा होगा। अगला कह रहा है कि कंपनियां एक मूल्यांकन के रूप में, फिर ऑडिट के रूप में या फिर उपकरण के रूप में मान्यता तथा औपचारिक मान्यता का प्रयोग करती हैं। तो पैंतीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सा, ठीक है। कंपनियां एक उपकरण के रूप में मान्यता तथा औपचारिक मान्यता का प्रयोग करती है, इसलिए सही उत्तर सा हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में बस मैंने बेसिक क्वेश्चन रखे ताकि आप लोग जल्द से जल्द क्लास हमारी डेली ज्वाइन करें, तो हम आप लोगों के समक्ष फिफ्टी और हंड्रेड क्वेश्चन वाली क्लास प्रस्तुत करेंगे। और मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो रही होगी आप सभी के लिए। जय हिंद।